Hello everyone, this is your educator Mansi Gupta. Welcome to Ready for Study. आज हम क्लास नाइन्थ की सोशल साइंस यानी कि एसएसटी की वर्कशीट करने जा रहे हैं। ये आपकी एसएसटी वर्कशीट नंबर 75 है और इसकी डेट है 28 जनवरी 2022। ठीक है स्टूडेंट, तो यहाँ पर आपको अपना नाम लिखना है, यहाँ पर आपको अपने टीचर का नाम लिखना है जो आपको एसएसटी पढ़ाते हैं, और फिर आपको आपकी वर्कशीट स्टार्ट करनी है। जैसा कि आपको पता है, <clears throat> हम आपकी सिविक्स की बुक का चैप्टर नंबर थ्री पढ़ रहे हैं आपकी वर्कशीट में, Electoral Politics. ठीक है, तो अभी तक हम प्रीवियस वर्कशीट में क्या-क्या पढ़ चुके हैं। हम पढ़ चुके हैं कि इलेक्शन हमारे लिए किस तरीके से बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, इंडिया में इलेक्शन का क्या-क्या सिस्टम है, इंडिया में कैसे इलेक्शन होते हैं और इलेक्टोरल कॉन्स्टिट्यूएंसीज क्या-क्या होती हैं, वो हम आपको कल पढ़ा चुके हैं। एमपी, एमएलए वो हमने आपको पढ़ा दिया है। अब आज हम बात करेंगे वोटर लिस्ट की। अब देखो ये वोटर लिस्ट क्या होती है। आपने देखा होगा जब भी कोई इलेक्शन होने वाले होते हैं तो सबके घरों में ना इंक्वायरी करने वाले आते हैं, एक शीट लेके आते हैं जिसमें नाम होते हैं, फोटोज होती हैं, एज लिखी हुई होती हैं। ठीक है, वो आपसे पूछते हैं कि कोई नया कैंडिडेट तो आपके घर में नहीं है जिसकी एटीन ईयर से अबव एज हो गई हो, तो फिर वो उसका नाम भी लिख लेते हैं। तो एक तरीके से वो वोटर लिस्ट को प्रिपेयर कर रहे हैं। ठीक है, तो देखते हैं in our country all the citizen age eighteen year and above can vote, मतलब अठारह साल से अधिक उम्र के कोई भी लोग हमारे देश में वोट दे सकते हैं विदाउट एनी डिस्क्रिमिनेशन, बिना किसी भेदभाव के। The list of those who are eligible to vote is prepared much before the election, यानी कि जो लोग वोट देने के लायक हैं, काबिल हैं, एलिजिबल हैं, उनकी लिस्ट बहुत ही पहले प्रिपेयर हो जाती है, even before the starting, even before the declaration of the voting election day. ठीक है, this list is officially called the electoral roll and is commonly known is the voter list. तो इस लिस्ट को बोलते हैं इलेक्टोरल रोल, लेकिन जनरली हम इसको बोलते हैं वोटर लिस्ट, जिसमें सबके नाम होते हैं कि कौन-कौन लोग वोट करेंगे। ठीक है, <coughs> सॉरी, अब देखते हैं नॉमिनेशन ऑफ कैंडिडेट, मतलब कोई भी अगर कैंडिडेट खड़ा होना चाहता है वोटिंग के लिए तो उसका चुनाव कैसे होगा, मतलब उसको हम कैसे चूज करेंगे कि हाँ इसको ही खड़ा होना चाहिए या कौन खड़ा हो सकता है। Political parties nominate their candidate who get the party symbol and support. अब देखो क्या होती है, अलग-अलग पॉलिटिकल पार्टी एक एक पर्सन को, एक एक कैंडिडेट को खड़ा कर देती है एक एक एरिया से। ठीक है, और फिर हर पॉलिटिकल पार्टी का एक अपना सिंबल होता है। ठीक है, जैसे कि भाजपा का क्या है, कमल का फूल है, है ना, और आपकी कांग्रेस के लिए तो एक पंजा है, उसका हैंड है, है ना। और अगर हम बीएसपी की बात करें, बहुजन समाज पार्टी की, जो कि मायावती की है, उसका हाथी है। समाजवादी पार्टी का साइकिल है। ऐसे ही अलग-अलग पार्टी के अपने अलग-अलग सिंबल होते हैं। Party's nomination is often called the ticket, और इसको क्या बोलते हैं, टिकट, कि हाँ भाई मेरे को तो इस जगह से टिकट मिल गया है। टिकट मतलब मेरे को वहाँ पे खड़े होने के लिए जो है छूट मिल गई है।
Every person who wish to contest an election has to fill a nomination form. और जो भी इंसान किसी जगह से स्पेसिफिक जगह से खड़ा होना चाहता है, कैंडिडेट पढ़ना चाहता है, उसको एक नॉमिनेशन फॉर्म फिल करना होता है। And give some money as security deposit, और उसको नॉमिनेशन के का फॉर्म भरने के टाइम पे कुछ पैसा भी देना पड़ता है एज अ सिक्योरिटी, ठीक है। उस जब वो इलेक्शन कमीशन को पैसा देता है तभी इलेक्शन कमीशन उसको अपने पास से कोई सिंबल देता है। Recently, a new system of declaration has been introduced on di- uh, direction from the Supreme Court. Every candidate has to make the legal declaration given full detail of serial crimin-, uh, serious criminal cases pending against the candidate. अब देखो पहले क्या होता था, नॉमिनेशन फॉर्म भरने के दौरान आपको अपनी जितनी आपके पास संपत्ति है, जितना पैसा है, उसकी जानकारी देनी पड़ती थी। लेकिन अभी रिसेंट में क्या हुआ ना, कुछ नई चीज़ें इंट्रोड्यूस हुई हैं। अब सुप-, सुप्रीम कोर्ट ने ये मैंडेटरी बना दिया है कि जो भी कैंडिडेट खड़ा होना चाहता है वो अपनी पूरा प्रॉपर लीगल डिक्लेरेशन के साथ बोले कि उसके ऊपर कोई भी क्रिमिनल केस नहीं है, ठीक है। डिटेल ऑफ एसेट, संपत्ति की जानकारी दे, एंड लाइबिलिटीज ऑफ कैंडिडेट, मतलब अगर उसने कोई टैक्स ले, कोई लोन ले रखा है तो उसकी भी जानकारी दे, अपनी और अपनी पूरी फैमिली की पूरी पूरी जानकारी दे। एंड एजुकेशन क्वालिफिकेशन बताए कि कितना पढ़ा लिखा है वो candidate. This information has to be made public, और फिर बाद में ये सारी इन्फॉर्मेशन ना पब्लिक कर दी जाती है कि हाँ भाई ये वाला जो कैंडिडेट है इतना पढ़ा लिखा है, है ना, और इसने क्या कहते हैं ये पढ़ाई कर रखी है, प्लस इसके पास इतनी संपत्ति है, इसके ऊपर इतने क्रिमिनल केस है, इसके ऊपर या, या फिर इसके ऊपर कोई भी क्रिमिनल केस नहीं है, सब कुछ जो है पब्लिकली बता दिया जाता है अब लोगों को। This provided an opportunity to the voters to make their decision on the basis of information provided by the candidate. यानी कि इसके बेस पे जो है लोग अपनी एक जान, अपना एक जो है माइंडसेट बना लें, अपना डिसीजन ले लें कि हमें किसको वोट देना है, ठीक है। अब जिस इंसान के ऊपर बहुत सारे प-, क्रिमिनल केसेस होंगे आप उसको कभी भी वोट नहीं करेंगे, है ना, क्योंकि किसी अपराधी को वोट, किसी अपराधी को थोड़ी नेता बनाओगे आप अपना, है ना। तो ये इसलिए गवर्नमेंट ने ये मतलब सुप्रीम कोर्ट ने जो है लागू कर दिया ये वाला चीज़ कि अब सबको बतानी पड़ेगी अपनी प्रॉपर पर्सनल इन्फॉर्मेशन तक, ठीक है। अब हम बात करते हैं भाई इलेक्शन अगर स्टार्ट हो जाते हैं तो इलेक्शन कैंपेन कैसे होता है, ठीक है। मतलब अपना चुनाव पे खड़े हो गए तो लोगों के सामने प्रदर्शन कैसे करोगे वो सब कुछ हम पढ़ेंगे। It is necessary to have a free and open discussion about who is better representative. अब कौन अच्छा रिप्रेजेंटेटिव है इसके ऊपर प्रॉपर बात होनी चाहिए। Which party will make a better government और what is good policies, और किस पार्टी की गवर्नमेंट अच्छी है, किस पार्टी की गवर्नमेंट की पॉलिसी अच्छी है, कौन सी गवर्नमेंट की पॉलिसी दूसरी गवर्नमेंट से कैसे अलग है, सब कुछ मतलब हमारे को जो है पता लग जाता है इलेक्शन कैंपेन के दौरान। This is what happened during the election campaign. In our country, such campaign take place for two, uh, two week period between the announcement of final list of the candidate and the date of polling. मतलब जब बिल्कुल सब कुछ अनाउंस हो जाता है कि कौन सा कैंडिडेट कहाँ से खड़ा हो रहा है, फाइनल लिस्ट बन जाती है, वोटिंग की जो डेट है वो, आ, मतलब अनाउंस कर दी जाती है कि हाँ भाई इस तारीख को इलेक्शन होंगे, यानी कि इलेक्शन की डेट निर्धारित होने से एक से दो वीक पहले ही लोगों को इलेक्शन कैंपेन की जो है आज़ादी मिलती है। मतलब रफली यही बीस से पच्चीस दिन तक ही बीस से पच्चीस दिन पहले आपको पता लगता है कि हाँ इलेक्शन की डेट जो है फिक्स हो गई है, अब हम अपना प्रचार कर सकते हैं। According to our election law no party or candidate can bribe or threat voters. देखो कोई भी पॉलिटिकल पार्टी वोट मांगने के लिए ना किसी को धमका नहीं सकते कि तुम मुझे ही वोट करो वरना मैं तुम्हें जान से मार दूंगा, ऐसा नहीं कर सकता कोई भी। Appeal to them in the name of caste or religion. Caste के नाम पे, धर्म के नाम पे कोई वोट नहीं मान सकता। जैसे कि कोई ये नहीं बोल सकता कि मैं हिंदू हूँ तो मैं हिंदुओं के लिए काम करूँगा, सारे हिंदू भाई बहन मेरे को वोट दे, ऐसा आप कभी भी नहीं कर सकते हैं, ठीक है। Use government resources for the election campaign, और इलेक्शन कैंपेन के दौरान दौरान आप कोई भी गवर्नमेंट की संपत्ति का जो है इस्तेमाल नहीं करेंगे। And spend more than twenty five lakhs in constituency for the Lok Sabha election and ten lakh in constituency in the assembly election. Assembly के इलेक्शन में आप दस लाख खर्चा कर सकते हो इलेक्शन कैंपेन में, और लोकसभा के इलेक्शन में आप ट्वेंटी फाइव लाख तक ही लैक्स तक ही खर्चा कर सकते हो, उससे ज़्यादा आप खर्चा नहीं कर सकते हो। All of the political party in our country have agreed to model code of conduct. अब ये मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट क्या होता है, जो क्या प्रचार करना है, कैसे प्रचार करना है, इसकी पूरी पूरी जानकारी, इसके लिए जो प्रॉपर गाइडलाइंस बनाई जाती है कि हाँ भाई आपको इसके अनुसार ही कार्य करना है, आप किसी को धमकाएंगे नहीं, आप किसी को पैसा नहीं देंगे, आप ब्राइब नहीं देंगे, सरकारी संपत्ति का इस्तेमाल नहीं करेंगे, जो पूरी गाइडलाइंस दी होती है वो उसे बोलते हैं मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट, ठीक है। इलेक्शन कैंपेन के दौरान कौन कौन से रूल रेगुलेशन आपको फॉलो करने हैं वो आपको मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट में पता लग जाते हैं, ठीक है। अब देखो फाइनल डे आ जाता है polling and counting of vote. अब चुनाव हो रहा है, मतलब आप वोट पड़ चुके हैं, ठीक है। अब वोट पड़ने के बाद काउंटिंग होती है वोट्स की, तो काउंटिंग कैसे होती है वो देखो। The final stage of an election is the day when the voter cast or poll their vote. मतलब फाइनल डे क्या होता है जब हम लोग जाके वोट देते हैं, ठीक है। That day is usually called the election day. Nowadays electronic voting machine are used to record vote. अब पहले क्या होता था ना, पहले तो पेपर में स्टैम्प लगा के लोग वोट देते थे, अब तो इसका मशीन होता है, ईवीएम मशीन का इस्तेमाल होता है, ठीक है। इस ईवीएम मशीन में आपको जो भी जिसको वोट देना तो उसके आगे का बटन दबा देते हैं, ठीक है। फिर the agent of all candidate are allowed to sit in polling booth. अब देखो जहाँ पर वोटिंग पड़ रही होती है ना, वहाँ पर हर पार्टी का एक एक मेंबर बैठा रहता है, वो ये निगरानी रखने के लिए बैठा होता है कि सब कुछ ठीक से काम हो रहा है या नहीं हो रहा है, ठीक है। और फिर जिसको सबसे ज़्यादा वोट मिलते हैं उसको हम क्या बोलते हैं, विजेता घोषित कर देते हैं। तो बस आपकी ये वर्कशीट इतनी थी। अब देखो दो दो आपके चार क्वेश्चन है जिसके आंसर देखो ये छोटे छोटे क्वेश्चन आंसर हैं। What do you understand by the voter list? तो वोटर लिस्ट से आप क्या समझते हो, मैंने अभी आपको बताया कि वोट किसको देना है, कौन कौन लोग दे सकते हैं, उनकी पूरी जो लिस्ट तैयार होती है उसको बोलते हैं वोटिंग लिस्ट। तो आप इसको यहाँ से यहाँ तक अपना आंसर जो है लिख लेना। ये तीन आंसर हैं, पहले इसका स्क्रीनशॉट ले लो, अपना काम करते रहना बैठ के फिर आराम से। क्वेश्चन नंबर टू है, according to you what should be qualification of a candidate to fight a election. अगर किसी इंसान को इलेक्शन कैंपेन, इलेक्शन के एज अ कैंडिडेट खड़ा होना है तो उसके अंदर क्या क्या क्वालिटी होनी चाहिए आप बताइए। तो देखो सबसे पहली बात, नंबर एक, he must be free, he must be loyal and free from corrupt corrupt activities. देखो सबसे पहली बात, उसको ईमानदार होना चाहिए और भ्रष्टाचार में लिप्त बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए, क्योंकि अगर एक इंसान करप्ट है तो फिर वो अच्छे से काम बिल्कुल नहीं करेगा, ठीक है। वो सिर्फ उसका एक, एक ही पर्पस होगा, ज़्यादा से ज़्यादा पैसा खाना, ठीक है। तो हमारे को अपने कैंडिडेट को कैसा चूज़ करना है, एक ऐसा कैंडिडेट चूज़ करना है जो करप्ट एक्टिविटी से फ्री हो, ठीक है। He must be democratic with his open ideas, मतलब वो खुले विचारों का होना चाहिए, and free from constricted mindset. Constricted मतलब पुराने सोच वाली माइंडसेट से जो है उसको फ्री होना चाहिए, ठीक है। बहुत ही खुले विचारों वाला होना चाहिए और थोड़ा लोकतांत्रिक विचारों वाला होना चाहिए, डेमोक्रेटिक आइडियाज़ वाला होना चाहिए, ठीक है। He should have sense of public service, ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि उसके अंदर ना जनता की सेवा करने की भावना होनी चाहिए, ठीक है। और दूसरी फिर लास्ट वो इंडियन होना चाहिए, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थ्री क्या है, what is the model code of conduct. तो देखो election commission of India, India's model code of model code of conduct is a set of guidelines issued by the election commission. मतलब एक सेट ऑफ गाइडलाइंस है जो कि इलेक्शन कमीशन जो है उसको इशू करता है of India for the conduct of political parties and candidates during the election, mainly with the respect to speech, polling day, polling booth, portfolios, election manifesto, processions and general conduct. मतलब वही आपको कैसे स्पीच देनी है, कैसे आपको पोलिंग डे पे काम करना है, पोलिंग बूथ में कैसे बिहेव करना है ना, मैनी इलेक्शन के मैनिफेस्टो का कैसे पालन करना है, क्या क्या नियम कानून फॉलो करना है, ये सब कुछ इसमें लिखा हुआ होता है। ये तो सेट ऑफ गाइडलाइंस होता है ये, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर है, why agents of all candidate are present during the polling and counting day. तो सभी के सभी हर पार्टी का एक कैंडिडेट क्यों पोलिंग बूथ में इलेक्शन डे वाले दिन बैठा हुआ होता है? The agent of all candidate are allowed to sit in the polling booth on the day of election and on the day of counting of in, counting to ensure that the election and counting is done properly. इसलिए ताकि उनको मतलब वो ये सुनिश्चित कर सकें कि हाँ सारा काम जो है बिल्कुल ठीक तरीके से और बिना किसी धांधलेबाजी के हो रहा है, इसीलिए सब लोग जो है वो बैठे होते हैं एक तरीके से, ठीक है। तो बस आपकी आज की जो वर्कशीट थी वो सिर्फ इतनी थी। आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है इसे अपने दोस्तों के साथ और क्लास ग्रुप में शेयर कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और कमेंट करके बताना कि वीडियो कैसा लगा। और अगर आप इस चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना मत भूलना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट वर्कशीट के साथ, तब तक के लिए थैंक यू सो मच बच्चे, बाय बाय।